स्वागत है आप सभी का हमारे इस channel पर। तो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ राष्ट्र गौरव पर्यावरण एवं मानवाधिकार अनिवार्य प्रश्न पत्र। अगर आप सेकेंड ईयर में हैं, चाहे बी ए कर रहे हैं, बी एस सी कर रहे हैं, बी कॉम, बी एस सी जी कुछ भी कर रहे हैं, अगर आप सेकेंड ईयर में हैं तो आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। अगर सेकेंड ईयर में आप नहीं दे सकते, किसी प्रकार से कोई मतलब समस्या है, अगर आप नहीं दे पाए तो फिर थर्ड ईयर में आपको देना ही पड़ेगा, यानी फाइनल ईयर में अनिवार्य रूप से परीक्षा आपको देनी पड़ेगी और पास होना भी अनिवार्य होता है। तो अच्छा रहेगा कि आप एक बार सेकेंड ईयर में भी इस परीक्षा को दे दीजिए। अगर पास हो जाते हैं तो थर्ड ईयर में नहीं देना पड़ेगा। अगर आप फेल हो जाते हैं तो एक मौका और मिलेगा फाइनल ईयर यानी कि थर्ड ईयर में। ओके, तो अच्छा रहेगा कि आप सेकेंड ईयर में हैं तो एक बार इस परीक्षा को दे दीजिए। तो चलिए हम लोग बात करते हैं राष्ट्र गौरव पर्यावरण मानवाधिकार अनिवार्य प्रश्न पत्र की। इसको मैं प्रश्नों के माध्यम से हल करा रहा था। ओके, जितने भी प्रश्न आए हैं अभी तक या जितने आ सकते हैं उन सारे प्रश्नों को मैंने लिया है और पी डी एफ भी आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ।
तो हम लोगों ने तीन सौ बावन नंबर प्रश्नों तक कर लिया था। ओके, तीन सौ बावन नंबर प्रश्न आपका हो गया था। उसके आगे जो है तीन सौ तिरपन नंबर प्रश्न है, हम लोग को करना है आज से यहीं से। तो जो तीन सौ तिरपन नंबर प्रश्न है, व्यक्ति के सीखे हुए व्यवहार को क्या कहते हैं? ओके, व्यक्ति के सीखे हुए व्यवहार को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए सामाजिक शिक्षा, ऑप्शन बी संस्कृति, ऑप्शन सी सभ्यता, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जो व्यक्ति का व्यवहार होता है, यानी जो उसके माता पिता घर वाले सिखाते हैं, उसको बोलते हैं संस्कृति। कहते हैं नहीं भाई संस्कृति वगैरह है कि नहीं, इसको एक और बोलते हैं संस्कार। अगर यहाँ पर संस्कार दिया होता संस्कृति की जगह तो हम लोग संस्कार पर टिक करते। तो व्यक्ति के सीखे हुए व्यवहार को संस्कृति कहते हैं। ओके, सभ्यता दूसरी चीज़ हो गई। फिर यहाँ पर तीन सौ चौवन नंबर प्रश्न है आपका, तीर्थंकर शब्द किससे संबंधित है? ऑप्शन ए बौद्ध से, ऑप्शन बी जैन से, ऑप्शन सी हिंदू से, ऑप्शन डी ईसाई से। तीर्थंकर शब्द किससे संबंधित है? तो बार बार इसका नाम आ रहा था, चौबीसवें तीर्थंकर, बाईसवें तीर्थंकर, तेईसवें तीर्थंकर, मैंने कई बार इसको कराया भी है। तो जैन धर्म से संबंधित है। ओके, टोटल चौबीस तीर्थंकर जैन धर्म में हुए थे और चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी थे, महावीर जैन जिसको हम बोलते हैं। तेईसवें थे पार्श्वनाथ। श्वेतांबर और दिगंबर का जो विभाजन हुआ वो कहाँ हुआ? ओके, श्वेतांबर और दिगंबर संप्रदाय में विभाजन कहाँ हुआ? ऑप्शन ए पाटलिपुत्र में, ऑप्शन बी वल्लभी में, ऑप्शन सी वैशाली में, ऑप्शन डी पावापुरी में। तो आपको बताना है जो श्वेतांबर और दिगंबर, पहले ये बताइए कि ये किससे संबंधित है। सबसे पहला तो यही है कि भाई किससे संबंधित है। तो ये जो है श्वेतांबर दिगंबर, ये जैन धर्म से संबंधित हैं और, और जो जैन धर्म था उसका विभाजन हो गया था पाटलिपुत्र में। पाटलिपुत्र में विभाजन हो गया था, यानी जैन धर्म दो भागों में बट गया था। एक था श्वेतांबर यानी श्वेत वस्त्र धारण करने वाला, और एक था दिगंबर जो बिना वस्त्र के रहता था। ओके, तो श्वेतांबर दिगंबर दोनों जैन धर्म से संबंधित हैं, इनका विभाजन पाटलिपुत्र में हुआ था। फिर अगला प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? Option A Kumaragupta, option B Samudragupta, option D Chandragupta, option D Pushya Pushyagupta. तो इसका जो ऑप्शन ए है सही होगा, कुमारगुप्त प्रथम। ओके, इसका पूरा नाम था कुमारगुप्त प्रथम, इसी ने नालंदा विश्वविद्यालय बनवाया था। अगला प्रश्न है तीन सौ सत्तावन नंबर का, प्राचीन काल में काशी क्या था? एक जन था या एक विष था या एक जनपद था या फिर एक महाजनपद था? तो ऑप्शन डी इसका सही होगा, काशी एक महाजनपद था। अब यहाँ जो प्रश्न है बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बड़े बड़े एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, तो इसको आपको याद रखना है कि भाई अगर आप आगे किसी वनडे कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करते हैं तो वहाँ भी ऐसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चित्र बनी ठनी किस शैली पर आधारित है? नाम से ही अजीब लग रहा है ना। Option A Kangra, option B Kishangarh, option C Jaipur, option D इनमें से कोई नहीं। तो पहले समझ लीजिए ये जो चित्र बनी ठनी ये है क्या। देखिए ये जो है एक पेंटिंग है। क्या है? पेंटिंग, एक चित्रकारी है। जैसे आपकी पेंटिंग बना दी जाए फोटो, तो ऐसे बनी ठनी एक लड़की थी जिसका वास्तविक नाम था विष्णु प्रिया, और ये किशनगढ़ के राजा सावन सिंह की दासी थी, या फिर आप कह सकते हैं संगीतकार थी, कवित्री थी। ओके, किशनगढ़ के राजा थे सावन सिंह, उनकी दासी कवित्री या संगीतकार थी विष्णु प्रिया, जिसका एक और नाम था बनी ठनी। तो उसी की फ़ोटो को हम लोग कहते हैं, उसकी उसी के चित्र को कहते हैं बनी ठनी। और इस बनी ठनी जो चित्र है इसका इसका निर्माण किसने किया था, यानी जो ये फ़ोटो है, चित्रकारी है, इसको चित्रित किसने किया था? तो निहाल चंद ने किया था, और ये किशनगढ़ शैली पर बनी है। ओके, क्योंकि किशनगढ़ के जो राजा थे सावन सिंह, उन्होंने ही बनवाया था। तो चित्र बनी ठनी यानी बनी ठनी एक लड़की का नाम है जिसका वास्तविक नाम विष्णु प्रिया था।
अगला प्रश्न है, सुदर्शन झील का निर्माण प्रारंभ किसने करवाया था? सुदर्शन झील का निर्माण प्रारंभ किसने करवाया था? ऑप्शन ए अशोक के राज में हुआ था, ऑप्शन बी हर्ष के राज में, ऑप्शन सी चंद्रगुप्त राज चंद्रगुप्त मौर्य के राज में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। यानी किसके राज में जो सुदर्शन झील है उसका निर्माण प्रारंभ हुआ था? तो यहाँ पर जो ऑप्शन ए है अशोक के राज में, ऑप्शन ए अशोक के राज में, ऑप्शन बी हर्ष के राज में, ऑप्शन सी चंद्रगुप्त मौर्य के राज में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है सुदर्शन झील का निर्माण किसके शासनकाल में या किसके राज्य में प्रारंभ हुआ था, यानी इसका निर्माण कब शुरू हुआ था। तो यहाँ पर जो ऑप्शन ए है आपका, sorry option C, option C है चंद्रगुप्त मौर्य। ओके, चंद्रगुप्त मौर्य के राज्य में सुदर्शन झील का निर्माण होना प्रारंभ हुआ था। और सुदर्शन झील है कहाँ? तो सुदर्शन झील जो है गुजरात में एक जिला है गिरनार, गुजरात के जिले गिरनार में सुदर्शन झील है जिसका निर्माण शुरू किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। यहाँ एक और बहुत ही अच्छा प्रश्न है तीन सौ साठ नंबर का, शेषनाग सैया पर लेटे हुए विष्णु की मूर्ति विद्यमान है। शेषनाग सैया मतलब आप देखते हैं भाई टीवी में सीरियल में जो विष्णु भगवान होते हैं वो शेषनाग के बिस्तर पर मतलब लेटे होते हैं। शेषनाग का एक सैया होता है, सैया का मतलब आप सोने वाला स्थान कह सकते हैं। तो उनके ऊपर ऐसे मतलब उसका फन रहता है, फन सांप का सात आठ फन रहता है, उसी के नीचे वो सोए रहते हैं। तो ऐसा जो चित्र है वो उसकी मूर्ति कहाँ विद्यमान है, यानी इस टाइप की मूर्ति कहाँ मिली है? ऑप्शन ए देवगढ़ मंदिर में, ऑप्शन बी तिगवा मंदिर में, ऑप्शन सी एरण मंदिर में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो शेषनाग सैया पर लेटे हुए विष्णु की जो मूर्ति है वो मिली है एरण मंदिर में। एरण मंदिर, मंदिर का नाम है एरण मंदिर, और ये कहाँ पर है? ये एमपी में है, ओके, मध्य प्रदेश में है। फिर यहाँ पर अगला प्रश्न है आपका तीन सौ साठ सॉरी तीन सौ इकसठ नंबर का, संगीत में कितने स्वर होते हैं? तो सभी लोग जानते हैं, ऑप्शन ए पाँच, ऑप्शन बी नौ, ऑप्शन सी सात, ऑप्शन डी आठ। तो यहाँ सभी लोग जानते हैं इसका उत्तर सात स्वर होते हैं, सारे गामा पाधानी। अगला जो प्रश्न है, राजस्थान का प्रसिद्ध लोक नृत्य कौन सा है? Option A Ghoomar, option B Chirmi, option C Kalbelia, option D उपरोक्त सभी। ओके, तो ये जो प्रश्न है थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन है मुझे। ओके, वैसे तो इसका जो ऑप्शन ए है मेरे ख्याल से वो सही होगा, घूमर।
ऑप्शन ए मेरे ख्याल से मैंने इस पर खोजबीन की, राजस्थान का प्रसिद्ध लोक नृत्य घूमर ही है और इस पर गाना भी बना है, आप देखिए फिल्मों में। तो घूमर जो है मेरे ख्याल से इसका सही ऑप्शन होगा, लेकिन जो है गाइड में इसका ऑप्शन डी दिखा रहा है, यानी उपरोक्त सभी, यानी कि कालबेलिया भी है, चिरमी भी है, घूमर भी है, लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है प्रसिद्ध लोक नृत्य क्या है, वो नहीं पूछ रहा है कौन कौन से हैं, पूछ रहा है क्या है। तो इसलिए ऑप्शन ए सही होगा, घूमर। हालांकि इसको आप देख लीजिए एक बार, आपके पास अगर बुक है कोई या फिर कहीं से अगर आपको मिल जाता तो इसका सही उत्तर आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में, ये आपके लिए एक प्रश्न है। ओके, राजस्थान का प्रसिद्ध प्रसिद्ध लोक नृत्य कौन सा है? प्रसिद्ध लोक नृत्य तो घूमर है, लेकिन ये आपको देखना है कि क्या ये भी राजस्थान के ही नृत्य हैं, ये आपको देखना है। ये तो पता है कि घूमर है, लेकिन अगर ये भी होंगे तो आप आपका जो ऑप्शन है डी हो जाएगा। तो ये आप पर मैंने छोड़ दिया है। अगला प्रश्न है, गुजरात का प्रसिद्ध लोक नृत्य कौन सा है? गरबा, घूमर, नाटी, इनमें से कोई नहीं। तो बहुत ही आसान इसका जवाब है गरबा। ओके, गरबा जो है वो गुजरात का प्रसिद्ध लोक नृत्य है और यहाँ मैंने घूमर आपको बताया था राजस्थान का, तो गरबा यहाँ पर पूछा था। अगला प्रश्न है, पंजाब का प्रसिद्ध लोक नृत्य कौन सा है? Option A garba, option B bhangra और गिद्दा, ऑप्शन सी नाटी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो ऑप्शन बी है वो सही होगा, भांगड़ा और गिद्दा। पंजाब, हरियाणा, यहाँ सब भांगड़ा बहुत ज़्यादा चलता है। ओके, हालांकि यूपी में भी इसका प्रभाव पड़ रहा है, आप शादी विवाह में भांगड़ा ज़रूर लोग बुक कराते हैं क्योंकि भांगड़े पे डांस करने में कुछ मज़ा ही अलग आता है। तो यहाँ जो भांगड़ा और गिद्दा है पंजाब और हरियाणा का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। ओके, तो भांगड़ा और गिद्दा आप, आपका जो ऑप्शन है बी सही होगा। अगला प्रश्न है तीन सौ पैंसठ नंबर का, गुजरात सॉरी यहाँ पर पूछा लोक गीत बाउल का संबंध किससे है, किस राज्य से? Option A Paschim Bengal, option B Bihar, option C Rajasthan, option D Uttar Pradesh. लोकगीत, एक लोकगीत है बाउल, तो उसका संबंध किस राज्य से है? तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा, राजस्थान। ओके, ऑप्शन सी सही होगा, राजस्थान। हालांकि इसका संबंध एम पी से भी है, मध्य प्रदेश में भी ये लोकगीत गाया जाता है, एक लोकगीत है। ओके, लोकगीत मतलब गाना और लोक नृत्य मतलब डांस, दोनों में अंतर है। तो ये जो लोकगीत है बाउल, ये राजस्थान से संबंधित है, एम पी से भी संबंधित है, लेकिन यहाँ पर एम पी ऑप्शन नहीं दिया है तो इसलिए हम लोग राजस्थान को टिक करेंगे। पंडित शिव कुमार शर्मा क्या बजाते थे? Option A sitar, option B बांसुरी, ऑप्शन सी तबला, ऑप्शन डी संतूर। तो आपको बताना है भाई शिव कुमार पंडित शर्मा, यानी पंडित शिव कुमार शर्मा किस चीज़ में माहिर थे, कौन सी चीज़ या कौन सा यंत्र वो बजाते थे?
तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन होगा वो होगा डी, संतूर। ओके, संतूर एक वाद्य यंत्र होता है, मतलब उपकरण होता है बजाने वाला, तो उसी को बजाते थे पंडित शिव कुमार शर्मा। अगला प्रश्न बहुत ही सरल है, इसका जवाब तो आप जानते ही होंगे। तीन सौ सड़सठ नंबर का प्रश्न है, उस्ताद अली जाकिर सॉरी उस्ताद जाकिर हुसैन बजाते थे, क्या बजाते थे? ए तबला और संतूर, ऑप्शन बी बांसुरी, option C guitar, option D harmonium. तो आप यूट्यूब पर जाके देख लीजिए, इसका जो ऑप्शन ए है सही होगा, संतूर और तबला। देखिए तबला तो बजाते थे ये मुझे पता है, लेकिन संतूर मुझे जानकारी नहीं थी, बट यहाँ चूँकि ये ऑप्शन हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, हो नहीं सकता, तो तबला वाला जो है ऑप्शन वही सही होगा। संतूर मैं नहीं जानता, लेकिन तबला वो बजाते थे, तबला वादक हैं, बहुत बड़े तबला वादक हैं, एक हाथ से तबला बजाते हैं। अगला प्रश्न है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? A Himachal Pradesh, B Kerala, C Uttar Pradesh, D Uttarakhand. Option इसका डी सही होगा, उत्तराखंड में। Okay, Jim Corbett national park या जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में स्थित है। अगला प्रश्न तीन सौ उनहत्तर नंबर का, उत्तर प्रदेश के किस जनपद में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? उत्तर प्रदेश में कौन सा जिला है जहां पर दुधवा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? Option A Jaunpur, option B Lakhimpur Kheri, option C Gonda, option D Ayodhya. तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन है वो सही होगा बी, लखीमपुर लखीमपुर खीरी। यहाँ पर दुधवा राष्ट्रीय पार्क या दुधवा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। अगला प्रश्न है तीन सौ सत्तर नंबर का, वातानुकूल वस्तुओं से सर्वाधिक निकलने वाली गैस है, कौन सी गैस है? क्लोरीन, मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन या कार्बन डाइऑक्साइड। वातानुकूल वस्तु मतलब जैसे जो रेफ्रिजरेटर वगैरह, फ्रिज वगैरह हो गए, तो उनसे कौन सी गैस निकलती है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकलती है, जो कि हमारे ओजोन परत को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। ओके, तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसे आप सी एफ सी भी बोलते हैं, वातानुकूल वस्तुओं से सर्वाधिक निकलने वाली गैस है। देखिए अब जो प्रश्न आएंगे ज़्यादातर वो आपके साइंस, भूगोल, ओके, पर्यावरण, इनसे संबंधित होंगे, क्योंकि अब history और जो आपका मतलब history था, history का जो पार्ट था, चाहे प्राचीन इतिहास, मॉडर्न, मिडाइवल, इनसे संबंधित क्वेश्चन अब नहीं आएंगे। आपका ये पूरा लगभग चार सौ के पास क्वेश्चन था जो इतिहास से संबंधित था। अब जो आगे के प्रश्न आएंगे वो कहीं ना कहीं या तो साइंस से रहेंगे या फिर पर्यावरण ज्योग्राफी से रहेंगे। ओके, कुछ प्रश्न साइंस से रहेंगे, बाकी ज़्यादातर भूगोल पर्यावरण से संबंधित प्रश्न रहेंगे। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है आपका, मतलब तीन सौ इकहत्तर नंबर का प्रश्न है, हालांकि ये साइंस का प्रश्न है।
रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? ऑप्शन है विटामिन बी, ऑप्शन जो बी है इसका vitamin C, option C vitamin A, option D vitamin D. Okay, किस विटामिन की कमी से रतौंधी रोग होता है? तो आपने पढ़ा होगा विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, विटामिन ए आपका ऑप्शन सही होगा। फिर यहाँ पर है तीन सौ बहत्तर नंबर का प्रश्न, सर्वाधिक ऑक्सीजन प्राप्त प्रदान करने वाला वृक्ष कौन सा है? ऑप्शन है पीपल, नीम, आम, बरगद। तो कौन सा वृक्ष है जो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन देता है? तो पीपल। ओके, पीपल सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन देने वाला वृक्ष है। अगला प्रश्न तीन सौ तिहत्तर नंबर का, पौधों की पत्तियों का हरा रंग होने का क्या कारण है? मतलब पौधे की जो पत्तियां होती हैं वो हरे रंग की होती हैं, किस कारण से? Option A ammonia, option B oxygen, option D chlorophyll, option D chlorine. तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन होगा वो सही होगा option C chlorophyll. Okay, chlorophyll या फिर इसको इंग्लिश में आ, मतलब हिंदी में इसको बोलते हैं पर्णहरिम, इंग्लिश में बोलते हैं क्लोरोफिल। अब ये इंग्लिश वर्ड है लेकिन हिंदी में लिखा है, इसको हिंदी में बोलते हैं पर्णहरिम। तो उसी के कारण जो होती है पत्तियां हरी होती हैं, हरे रंग का एक वर्णक होता है। ओके, फिर अगला जो प्रश्न है आपका, विटामिन सी का कौन सा स्रोत है? ऑप्शन ए आम, ऑप्शन बी नींबू, ऑप्शन सी मक्का, ऑप्शन डी गन्ना। मतलब कौन सा जो फल है या यहाँ पर कौन सा स्रोत है जिससे ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी प्राप्त किया जाता है? तो जितने भी खट्टे पदार्थ होते हैं, खासकर नींबू, संतरा वगैरह, यहाँ से आप विटामिन सी बहुत ज़्यादा प्राप्त कर सकते हैं। तो विटामिन सी का जो स्रोत है नींबू। फिर यहाँ अगला प्रश्न है तीन सौ पचहत्तर नंबर का, बैक्टीरिया द्वारा होने वाला रोग कौन सा है? ओके, ऑप्शन है टिटनेस, ऑप्शन बी चेचक, option C AIDS, option D polio. तो यहाँ जो आपका ऑप्शन है वो ऑप्शन होगा ए। ए जो होता है वो बैक्टीरिया यानी जीवाणु द्वारा होता है। ओके, जीवाणु, इसको हिं, हिंदी में जीवाणु बोलते हैं, इंग्लिश में बैक्टीरिया। तो ये टिटनेस होता है, टिटनेस। जो चेचक वगैरह है, एड्स है, पोलियो, ये सब ज़्यादातर वायरस के द्वारा होते हैं, एड्स वगैरह। ओके, वायरस होता नहीं, वायरस का नाम मुझे याद नहीं आ रहा है। तो टिटनेस जो है वो बैक्टीरिया द्वारा होता है। तीन सौ छिहत्तर नंबर का जो प्रश्न है आपका, मीथेन गैस उत्सर्जित करने वाला खेत है, यानी किस प्रकार की खेती करने से या कौन सी खेती है, कौन सी कृषि है जिससे सर्वाधिक मात्रा में मीथेन गैस निकलता है? ऑप्शन है धान का खेत, ऑप्शन बी गेहूं का खेत, ऑप्शन सी मूंगफली, ऑप्शन डी मक्के का खेत।
तो ये जो ऑप्शन इसका है, चलिए बता दूं मैं इसको या फिर छोड़ दूं, चलिए बता देता हूं। एक प्रश्न मैंने आपके लिए दिया ही है, ओके, कि भाई आपको उसको आ, मतलब जो मैंने पूछा था राजस्थान के लोक नृत्य के बारे में पूछा था कि घूमर तो होगा, लेकिन जो दो ऑप्शन और दिए थे क्या वो वे भी सही होंगे? तो वो प्रश्न जो है आपके लिए, उसका उत्तर सही से आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है ढूंढ करके। तो इसका मैं आंसर आपको बता देता हूँ, धान का खेत। ओके, धान के खेत में काफ़ी ज़्यादा मीथेन गैस उत्पन्न होती है, क्योंकि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि धान की कृषि की जाती है बारिश के समय में, तो मतलब उसकी जड़ें काफ़ी गल जाती हैं, खेतों में पानी भर जाता है ना, तो जड़ें हैं काफ़ी गल जाती हैं, तो वहाँ सड़ांध पैदा हो जाती है, फिर मीथेन गैस वहाँ पर निकलती है। तो धान के खेत से मीथेन गैस उत्सर्जित होता है। ये आपका लास्ट प्रश्न था और आज हम लोग इतने ही प्रश्नों को लेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको सारे पसंद आ रहे होंगे। तो सारे वीडियोस को देखिए सीक्वेंस से और लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार अगर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।